स्टूडेंट्स, इंग्लिश के लास्ट पीरियड में हमने English Grammar का Chapter 12 The Present Perfect Tense, ठीक है, ये हमने रीड किया था, है ना। इसके रूल्स हमने देखे थे, कहाँ पर Present Perfect Tense यूज होता है, ठीक है, ये सब हम पढ़ चुके थे, है ना। इसकी हेल्पिंग वर्ब पढ़ी थी कौन कौन सी, हैव और हैज, ये दो हेल्पिंग वर्ब होती है जिसका हैव का यूज किसके साथ होता है, सारे प्लूरल सब्जेक्ट के साथ, ठीक है। एंड हैज किसके साथ यूज होता है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ, ठीक है। और जो नाउन होते हैं जैसे कि फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन जो होते हैं प्रोनाउन, है ना, जैसे कि आई, वी, दे, है ना, थर्ड पर्सन में भी दे, है ना, इनके साथ क्या यूज होता है, हैव, मतलब प्लूरल, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ, है ना। और सिंगुलर है जैसे ही, she, it या कोई सिंगल नेम, ठीक है, इनके साथ क्या यूज होता है, हैव। ये हम सब पहले लास्ट पीरियड में पढ़ चुके हैं, है ना। और इसमें हमने पढ़ा था कि आ, मतलब कि वर्ब का जो पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म होता है वो यूज होता है, ठीक है। जैसे लैंड, तो लैंड का लैंडेड एंड सेकेंड फॉर्म क्या होता है इसका, लैंडेड, पास्ट फॉर्म, है ना। और पास्ट पार्टिसिपल कौन सा होता है, वो भी लैंडेड होता है, ठीक है। तो ये हमने सारे रूल्स इसके पढ़े थे, है ना। यहाँ पर देखो देके रखा है प्लूरल नाउन होते हैं या आई, वी, दे, है ना, इनके साथ हम क्या यूज करते हैं, हैव यूज करते हैं, है ना। ही, she, it और सिंगुलर नाउन अगर है तो उसके साथ हम क्या यूज करते हैं, हैज यूज करते हैं, ठीक है। आज हम इस चैप्टर की एक्सरसाइज करेंगे। यहाँ पर ए वाला क्वेश्चन क्या दिया, write the past participles of the following verbs in the brackets. आपको क्या करना है, ब्लैंक्स, जो वर्ब दे के रखी है आपको, है ना, ये सारी क्या है, वर्ब है। वर्ब के पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म आपको लिखना है, ठीक है। ये वर्ब है, है ना, और इसका पास्ट फॉर्म क्या होता है, जैसे ब्रेक, ब्रेक का पास्ट क्या होगा, पास्ट फॉर्म उसका होगा ब्रोक, ठीक है। और पास्ट पार्टिसिपल मतलब थर्ड फॉर्म, थर्ड फॉर्म क्या होगा, ब्रोकन, है ना। और फोर्थ फॉर्म या प्रेजेंट पार्टिसिपल जिसको कहा जाता है वो क्या होगा, ब्रेकिंग, है ना। तो हमको कौन सा फॉर्म लिखना है इसमें, पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म लिखना है। Past participle that means verb का थर्ड फॉर्म। तो वर्ब का थर्ड फॉर्म को हम लोग ब्रेक का क्या होता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म ब्रोकन, ठीक है। इसी टाइप से बाय, बाय फर्स्ट फॉर्म होता है इसका, सेकेंड फॉर्म बाय मैन है, ठीक है। अब हमको इसका सेकेंड फॉर्म क्या होता है, बॉट। हमको यहाँ पर कौन सा लिखना है, third form means past participle, तो वो भी क्या होता है, बॉट, ठीक है। नेक्स्ट है ड्रिंक, ड्रिंक का सेकेंड फॉर्म या पास्ट फॉर्म होता है ड्रैंक, है ना। एंड पास्ट पार्टिसिपल कौन सा होता है इसका, ड्रंकन, ठीक है, ड्रंक, तो क्या होगा इसका, ड्रंक। नेक्स्ट है फाइंड, फाइंड का क्या होता है, फाउंड, है ना। ब्रेक, ब्रेक मीन्स क्या होता है, तोड़ना, ठीक है। ब्रॉक, इसका जो सेकेंड फॉर्म होता है उसका मीनिंग होता है तोड़ा, ठीक है। एंड ब्रोकन मीन्स तोड़ चुका। इस टाइप से सबके अलग अलग मीन निकलते हैं, है ना। ओपन, ओपन का क्या हो जाएगा, ओपन्ड। लैंड का लैंडेड।
ठीक है? अब ये जो है सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, ये चारों आपको खुद से यहाँ पर फिल करके ग्रुप पर सेंड करना है। नेक्स्ट है बी वाला question, read the following sentences and write has और हैव इन द ब्लैंक्स। आपको क्या करना है, यहाँ जो ब्लैंक दे के रखा है हमको हर एक सेंटेंस को रीड करना है और आ, कौन से सेंटेंस में हैज आएगा, कौन से सेंटेंस में हैव आएगा, उससे ब्लैंक को फिल करना है। ठीक है, तो मैंने बताया था हैज सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यूज होता है और हैव प्लूरल सब्जेक्ट के साथ यूज होता है। ठीक है, या इसको हम ऐसे भी याद रख सकते हैं, सिंगुलर में कम होते हैं, ठीक है, एक ही होता है या एक मेंबर होता है, या सिंगुलर नाउन में कम होते हैं। ठीक है, इसी टाइप से इसमें कम लेटर है इस वर्ड में, हैज में, है ना। प्लूरल मीन्स ज्यादा, ठीक है, जैसे कि आ, मतलब कि आ, अगर मैंने बोला पेंसिल तो एक पेंसिल सिंगुलर नाउन में आ गई, अगर पेंसिल से मतलब ज़्यादा पेंसिल है तो ज़्यादा के साथ ज़्यादा लेटर वाला वर्ड यूज होता है। ठीक है, ऐसे भी आप याद रख सकते हो। तो माय ब्रदर, माय ब्रदर क्या है, सिंगुलर है, ब्रदर्स नहीं है यहाँ पर, ब्रदर है। ठीक है, तो सिंगुलर नाउन है, सिंगुलर के साथ क्या यूज होता है, हैज। ठीक है, फिर है our teacher, my brother has a long coat. अब है अवर टीचर, टीचर सिंगुलर है, हमको सब्जेक्ट देखना है, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं। ठीक है, तो टीचर जो है वो सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो क्या आएगा इसके साथ, हैज आएगा। ठीक है, अब आई, आई और आई के साथ हमने अभी रूल पढ़ा था, कौन सा ना, कौन सा वर्ब का फॉर्म आता है, हैव। कौन सा आएगा हेल्पिंग वर्ब में, have. I have a lot of homework to do. ठीक है, नेक्स्ट है रोहित एंड सौरभ। अब यहाँ पर दो अलग अलग नाम है, लेकिन ये दोनों मिलकर क्या हो गए, एक हो गए। ठीक है, तो दो लोग हुए यहाँ पर, है ना, रोहित एंड सौरभ, तो ये नाउन कैसे बन गई, प्लूरल। ठीक है, रोहित एंड सौरभ दो लोग हो गए तो प्लूरल है, प्लूरल के साथ क्या यूज होता है, हैव. नेक्स्ट है फिफ्थ, मोहित। मोहित क्या है, सिंगुलर है। ठीक है, तो सिंगुलर के साथ क्या आएगा, हैज। ठीक है, बाकी जो सिक्स सेवन एट ये तीनों आपको खुद से फिल करना है। नेक्स्ट सी वाला क्वेश्चन क्या दिया, use the correct form of the verbs given in the brackets. Verb आपको ब्रैकेट में वर्ब्स दे के रखी है, इसका करेक्ट फॉर्म हमको यहाँ पर फिल करना है। करेक्ट फॉर्म आपको पता है कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में ये जो वर्ब होती है इनका थर्ड फॉर्म आता है। ठीक है, या पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म आता है, तो हम क्या करेंगे, इन सबका पास्ट पार्टिसिपल यहाँ पर फिल करेंगे, है ना। तो पहला क्या है, my mother has dash the food. तो कुक, कुक का कुक जो है वो फर्स्ट फॉर्म है, रूट फॉर्म है। ठीक है, तो हम इसको यहाँ पर जब उसका पास्ट पार्टिसिपल बनाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, cooked. My mother has cooked the food. Next, the students have, write का थर्ड फॉर्म या राइट का पास्ट पार्टिसिपल क्या होता है, रिटर्न।
ठीक है, written their answer. Next third, she has written, ठीक है, रिटर्न का पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म क्या होता है? रिटर्न्ड, ठीक है, return my book, she has return my book. Fourth क्या है? वी हैव, यहाँ पर वर्ब कौन सी दी है? वर्क। वर्क का यहाँ क्या लिखेंगे हम, कौन सा फॉर्म? पास्ट पार्टिसिपल। तो वर्क का क्या होता है? Worked. We have worked here for many years. Next है fifth, the child has break. Break का हमने अभी ऊपर लिखा था, क्या आएगा? ब्रोकन, ब्रोकन द टॉय, ठीक है। इसके बाद सिक्स सेवन एट तीनों सेंटेंस आपको खुद से करना है। नेक्स्ट हम करेंगे ई वाला question, rewrite the following sentences correctly. यहाँ पर हर एक सेंटेंस में कुछ ना कुछ मिस्टेक है, तो हमको क्या करना है, उनको करेक्ट करना है, है ना, उनको फिर से लिखना है। तो हम इसमें सबसे पहले देखेंगे एरर किस में हो सकता है, या तो उसमें हेल्पिंग वर्ब गलत होगी या मेन वर्ब गलत, मतलब उसका गलत फॉर्म होगा, ठीक है। तो हमको इन दोनों को चेक करना है, ठीक है। ये हेल्पिंग वर्ब होती है हैज हैव, और ये क्या होती है, मेन वर्ब होती है, ठीक है। अब देखो रवि, सबसे पहले हम सब्जेक्ट देखेंगे, सब्जेक्ट में क्या है, रवि। रवि क्या है, सिंगुलर है, ठीक है। अब यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब क्या लिखी, हैव, तो हमने तो पूरा पढ़ा था कि सिंगुलर के साथ हैज यूज होता है, तो एरर किसमें है, यहाँ पर है। तो हम सेंटेंस को करेक्ट करेंगे तो क्या लिखेंगे, रवि, रवि के साथ क्या यूज होगा, हैज, ठीक है। ईटन, ईट का पास्ट पार्टिसिपल ईटन होता है, ठीक है, his food, ठीक है। सेकंड वाला देखो वी, वी के साथ हमने क्या पढ़ा था कि हैव आता है, यहाँ पर क्या दे दिया, हैज, ठीक है। तो हमको हैज की जगह क्या लिखना है, हैव। अब देखो यहाँ पर तो I N G form तो प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है, वो तो आएगा नहीं, यहाँ पर पास्ट पार्टिसिपल आएगा, मतलब ईडी वाला फॉर्म आएगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा, डांस का डांस्ड टुगेदर, ठीक है। Next, Asha have went to school. अब यहाँ हैव आ गया, आशा सिंगुलर है, ठीक है, तो हमको सिंगुलर के साथ क्या लिखना है, सिंगुलर सब्जेक्ट जो हेल्पिंग वर्ब है वो लिखना है। तो क्या आएगा आशा के साथ, हैज। गो वेंट, ये सेकेंड फॉर्म होता है, यहाँ कौन सा फॉर्म आएगा, गॉन टू स्कूल, ठीक है। ये दो सेंटेंस आपको खुद से फिल करके ग्रुप पर सेंड करना है। इतनी एक्सरसाइज कौन कौन सी, A B C and E, ठीक है, ये आपको खुद से करके ग्रुप पर सेंड करना है। Thank you.